नमस्कार, sanju ka kitchen में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही अच्छी चटपटी चाट, मटर चाट बनाएँगे। उसको बनाने के लिए ये हमने ओवरनाइट में भिगो दिया था मटर साफ करके पानी में, उसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाला था और उस इस डलिया से हमने साफ कर लिया वो पानी। सुबह ये मॉर्निंग का काम है, इसे साफ कर लिया। दूसरे साफ पानी में हमने रखा है और इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा और डाल दिया है। पकने के लिए हम इसे मिला देंगे और पकने के लिए ढक्कन बंद करके कुकर को हम रख देते हैं और इसमें छः सात सीटियाँ लगा देते हैं। पकाते हैं इन्हें। पकाने के बॉयल करने के बाद हम देखते हैं किस तरह से बॉयल होता है। मिलते हैं। ये कामली वाला सफ़ेद मटर है, यही चाट वगैरह में यूज किया जाता है। और ये हमने ले लिया है, पानी इसमें डाला हमने चार उंगलियां ऊपर मटर से, और अब हम पकने के लिए रख देते हैं। इसमें मैंने छः सीटियाँ लगा दी हैं और ये देखिए अच्छा सा पक के तैयार हो गया है। और इसे चलाते हुए देखिए चला रही हूँ। अब इसे निकालती हूँ थोड़ा सा एक बर्तन में, चेक करती हूँ पक गया है, गला नहीं है। ये इस तरह से हम चम्मच से दबाते हैं तो ये सभी टूट जाता है आसानी से। पक गया, अच्छा सा पक के तैयार हो गया मटर। इसी तरह का मटर हमको पकाना है। अब एक लेते हैं हम, ये मसाले कुछ हमने रख लिए हैं। एक नींबू रख लिया है, थोड़ी सी हरी धनिया रख ली है, प्याज छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके रख लिया है, एक मिर्ची कट करके रख लिया है। और इन सब चीज़ों से हम मटर बनाएंगे। चाट जो अच्छी टेस्टी चाट बनके तैयार होती है। ये मटर हमने निकाल के रख लिया है। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हो उतना मटर निकालिए, जैसे किसी को सर्व करना उस हिसाब से आप एक दो लोगों के लिए उतना मटर निकालिए। एक पैन में थोड़ा सा तेल डालिए, उसमें ये तेल गर्म हो जाता है। गर्म होने के बाद इसमें थोड़ा सा हम जीरा ऐड करेंगे। जीरा ऐड को भी भूनेंगे। जीरा जब भुन जाता है फिर और मसाले इसमें हम मिलाएंगे। ये जीरा डाल दिया। जीरा हमारा पकने लगा है, इसको चला देंगे थोड़ा सा, अच्छे से पक के तैयार हो जाएगा। ये हरी मिर्ची, हरी मिर्ची आप अपनी क्वांटिटी से बढ़ा सकती हैं। मेरे यहाँ तीखा थोड़ा कम खाया जाता है, इसलिए तीखा हम कम ही बनाते हैं। हर चीज़ में हम तीखा बहुत कम डाल, इसमें डाल देंगे मटर। मटर और पानी, ये जो मटर में पानी होता है उसको मिला के हम डालेंगे। इसमें डाल दिया चाट मसाला और ये नमक, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। ये प्याज, हरी धनिया, सभी चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। और ये लाल मिर्ची पाउडर, ये काला नमक, पिसी खटाई थी, आमचूर पाउडर था, सारा काले नमक नहीं था। और सभी चीज़ों को मिलाएँगे, पका लेंगे इसे कुछ मिनट के लिए। और इसमें हम नींबू का रस डाल देंगे। ये हमने सर्व कर दिया है। और इसमें हम प्याज डालेंगे, हरी मिर्ची, सभी चीज़ें इसमें डाल देती हूँ। अच्छी सी चाट, ये हमने चाट मसाला भी डाल दिया है और इसमें और भी चीज़ें डालेंगे। ये दही डाल दिया। किसी किसी को दही नहीं पसंद, वो स्किप कर सकते, नहीं डालिए। जिन लोगों को दही पसंद है मटर चाट में, वो डाल सकते हैं। और इसमें डालेंगे मीठी चटनी। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है चटनी का चाट के अंदर। और ये हमारी मटर चाट सर्व हो चुकी है, तैयार हो चुकी है, खाने के लिए रेडी है। अगर ये वीडियो पसंद आती है तो सॉरी, अभी ये पापड़ है, किसी किसी के पास से रखा हुआ डाल सकते हैं। और मेरे पास ये पापड़ रखा था, वो डाल देंगे, डाल देंगे, ये भी बहुत टेस्टी लगता है इसमें। फाइनली ये चाट तैयार हो गई है, रेडी हो गई बनके। अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साइड में लगे बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाली कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस नहीं होगी। इसी तरह से नई नई वीडियो लेके आएंगे। धन्यवाद।